हेलो बीटीएस आर्मीज तो गाइस हम सब जानते ही हैं कि हमारे बीटीएस के ऑल मेंबर्स बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है और हमारे बीटीएस के मेंबर भी तो यूनिक आर्टिस्ट है और ऐसे यूनिक आर्टिस्ट को जानना, समझना हर किसी के बस की बात नहीं है। लेकिन गाइस हाल ही में जिस एल्बम के लिए पूरी दुनिया भर के फैंस आर्मीज बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी, उसका बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रही थी, अब उन्हें ऐसा लगने लगा है कि वी के आने वाली एल्बम में काफ़ी अनएक्सपेक्टेड चीज़ें हो सकती है, लेकिन अच्छे वे में नहीं, और हो सकता है ये हम सभी के लिए और वी के लिए भी काफ़ी पेनफुल हो। लेकिन गाइस अब आप लोग सोच रहे होंगे कि आखिर आर्मीज को ऐसा क्यों लग रहा है कि वी के आने वाले सॉन्ग फ्लॉप होंगे या फिर उनको कम व्यूज़ मिलेंगे। तो गाइस आप सभी की जानकारी के लिए बता दूं कि हमारे वी के सॉन्ग के साथ आजकल जो कुछ भी हो रहा है ये सही नहीं हो रहा है और इस बात को भी हम अच्छे से जानते ही हैं। बीटीएस के मेंबर जो कि कुछ मिनिमम मिनटों में मिलियन व्यूज़ को पार कर देते थे और वहीं पर वी के सॉन्ग को इतने कम व्यूज़ मिलना वो बहुत ही अनएक्सपेक्टेड था, क्योंकि हमारे भी तो one of the most famous BTS के मेंबर है जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस है और उनकी फ़ैन फॉलोइंग भी बहुत ज़्यादा है, जो कि हम सबको पता ही है। और गाइस हमेशा ही यही बात ट्रेडिंग में चलती है कि बीटीएस के ऑल मेंबर्स के कंपैरिजन में हमारे वी या फिर जंगकुक को बहुत ज़्यादा व्यूज़ आते हैं। लेकिन अब बात आई है हमारे वी के सॉन्ग की तो बात एकदम सी पलट ही गई है, क्योंकि वी को बहुत कम व्यूज़ मिले हैं। और अभी वी के लेटेस्ट सॉन्ग ब्लू का जो टीज़र आया था उसके पहले टीज़र को अभी थ्री मिलियन व्यूज़ ही मिले हैं और उसके बाद जो सेकंड टीज़र आया है वो भी कुछ खास परफॉर्म नहीं कर रहा है। तो गाइस अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है, आखिर क्या रीज़न है इसके पीछे। तो गाइस आप लोगों को बता दूं कि बहुत सारी आर्मीज़ को ये लगता है कि शायद जो न्यू आर्मीज़ है वही बीटीएस को सपोर्ट नहीं कर रही है, क्योंकि जब से बीटीएस के मेंबर एक दूसरे से अलग हुए हैं तो आर्मीज़ भी इसी हिस्से में बढ़ गई है। क्योंकि जब पहले बीटीएस एक ग्रुप में परफॉर्म करते थे या फिर उनका कोई ग्रुप सॉन्ग आने वाला होता था तो आर्मीज़ भी सभी मेंबर्स को यानी कि ऑल बीटीएस को सपोर्ट करती थी, लेकिन अब आर्मीज़ अपने अपने फेवरेट आइडल को ही सपोर्ट करती है। और गाइज इसी कारण से आर्मीज़ को लगता है कि जो लोग वी को सपोर्ट करते हैं उनको फेवरेट आइडल मानते हैं वही वी को सपोर्ट कर रहे हैं, बाकी लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। इसलिए आर्मीज़ को टेंशन है कि जो हमारे वी के पहले सॉन्ग के साथ हुआ ये आने वाले न्यू सॉन्ग के साथ ना हो, क्योंकि पहले जब वी का सॉन्ग लव मी अगेन आया था तो उसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा आया था, लेकिन फिर जो रेनी डेज आया उसका रिजल्ट कुछ खास नहीं था। और अब वी का थर्ड सॉन्ग ब्लू आने वाला है जिसको लेकर आर्मीज काफ़ी टेंशन में है, क्योंकि आर्मीज को डर है कि पिछले सॉन्ग की तरह ही वी का ये सॉन्ग भी फ्लॉप ना हो जाए।
या फिर उसको कम व्यूज़ ना मिल जाए। लेकिन गाइज़ यहाँ पर समझने वाली बात तो ये है कि किसी भी गाने को अगर कम व्यूज़ आते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो एक फ्लॉप सॉन्ग हो, और वैसे भी वी का रियल टैलेंट हर किसी के समझ में नहीं आएगा। तो गाइज़ we के आने वाले न्यू म्यूज़िक वीडियो के बारे में आपको क्या लगता है मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ जाने से पहले चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइबर ज़रूर करें।